पाठ 18 निबंध लेखन essay writing. निबंध लेटर। किसी विषय पर क्रमबद्ध और व्यवस्थित रूप से लिखी गई रचना को निबंध कहते हैं। निबंध लिखते समय निम्नलिखित बातों पर ध्यान देना चाहिए। एक, निबंध लिखने से पूर्व संबंधित विषय का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। दो, निबंध लिखने से पहले उसकी रूपरेखा बना लेनी चाहिए। तीन, एक अनुच्छेद में एक बिंदु पर ही विचार व्यक्त करना चाहिए। चार, निबंध की भाषा सरल, सुबोध, रोचक तथा प्रभावशाली होनी चाहिए। पांच, निबंध संक्षिप्त होना चाहिए, अनावश्यक विस्तार नहीं होना चाहिए। छह, आवश्यक स्थानों पर विराम चिन्हों का अवश्य प्रयोग होना चाहिए। सात, मुहावरों तथा लोकोक्तियों का प्रयोग भी करना चाहिए। स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हुआ। इसी खुशी में हम प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। यह पर्व हमारा राष्ट्रीय पर्व है। सन 1947 से पहले भारत अंग्रेजों के अधीन था। देश को स्वतंत्र कराने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा। सन अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता संग्राम का श्री गणेश हुआ। इसे अंग्रेजों ने दबा दिया। अंग्रेजों के अन्याय से पीड़ित भारतीय देशभक्तों को इस संघर्ष में अपने प्राण भी गंवाने पड़े। बहुत सी कुर्बानियों के बाद 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आजाद हो सका। सभी भारतीयों ने सुख की सांस ली। स्वतंत्रता दिवस पूरे देश में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। तन मन धन सब कुछ देश के लिए अर्पण करने की प्रतिज्ञा की जाती है। इस दिन आजादी के गीत गाए जाते हैं। इस दिन का मुख्य समारोह राजधानी दिल्ली में आयोजित होता है। लाल किले पर प्रधानमंत्री राष्ट्रीय ध्वज फहराते हैं। तिरंगे को 31 तोपों की सलामी दी जाती है। प्रधानमंत्री देश के नाम अपना संदेश देते हैं। इस अवसर पर देशभक्ति से संबंधित अनेक कार्यक्रम होते हैं। सभी विद्यालयों में तिरंगा फहराया जाता है तथा अनेक कार्यक्रम होते हैं।
विद्यालयों में इस अवसर पर मिठाइयां बांटी जाती हैं। सभी राज्यों की राजधानियों, जिला मुख्यालयों एवं सभी महत्वपूर्ण स्थलों पर स्वतंत्रता दिवस से संबंधित अनेक महत्वपूर्ण कार्यक्रम होते हैं। इस दिन पूरे देश में देशभक्ति की पावन गंगा प्रवाहित होती है। स्वतंत्रता हमें उन अमर शहीदों की याद दिलाती है जिन्होंने देश को स्वतंत्र कराने के लिए अपना सब कुछ अर्पित कर दिया। यह दिवस हमारी राष्ट्रीय चेतना का प्रतीक है। यह दिवस हमें सिखाता है कि हमें राष्ट्र के लिए अपना सब कुछ अर्पित करने को तैयार रहना चाहिए। कंप्यूटर। आज का युग कंप्यूटर संगणक का युग है। कंप्यूटर विज्ञान की अनुपम देन है। इसका उपयोग कार्यालयों, बड़ी दुकानों, प्रयोगशालाओं, विद्यालयों आदि सभी स्थलों पर होता है। कंप्यूटर का प्रयोग त्रुटि रहित होता है। प्राचीन काल में चीन में एबाक्स यंत्र गणना करने के काम में आता था। इस यंत्र को प्राचीनतम कंप्यूटर कहा जा सकता है। पास्कल ने नई मशीनों का निर्माण करके कंप्यूटर निर्माण के क्षेत्र में सराहनीय कार्य किया। 18वीं शताब्दी में चार्ल्स बैबेज ने कंप्यूटर की भांति ही एक मशीन का निर्माण किया, इसलिए उन्हें कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। कंप्यूटर के मुख्यतः चार भाग होते हैं। एक, इनपुट इकाई, इनपुट यूनिट। दो, स्मृति, मेमोरी। तीन, प्रोसेसर। चार, विकास इकाई, आउटपुट यूनिट। कंप्यूटर ने विभिन्न कार्यों को सरल बना दिया है। कंप्यूटर द्वारा विभिन्न कार्य तेजी से किए जाते हैं। यही कारण है कि शिक्षा, चिकित्सा, वाणिज्य, यातायात आदि विभिन्न क्षेत्रों में इसका प्रयोग तेजी से बढ़ता जा रहा है। आंकड़ों के संग्रह तथा संरक्षण में भी कंप्यूटर का विशेष योगदान है। इंटरनेट के द्वारा कंप्यूटर को जोड़कर दूर के स्थानों के आंकड़ों तथा सूचनाओं को प्राप्त किया जा सकता है। इसके द्वारा आज संपूर्ण विश्व एक अद्भुत एकता के सूत्र में बंधता जा रहा है। कंप्यूटर के द्वारा श्रम तथा समय की भी बचत होती है। कंप्यूटर ने तो जटिल कार्यों को भी सुगम बना दिया है।
रेल आरक्षण, कम समय में अधिक पुस्तकों की छपाई, डिजाइनिंग, बैंकिंग, बीमा आदि सभी कार्यों को कंप्यूटर ने सुगम बना दिया है। अनुसंधान, शिक्षा, मौसम पूर्वानुमान, संचार, यातायात आदि के क्षेत्र में कंप्यूटर ने क्रांति ला दी है। आज के युग में कंप्यूटर प्रगति एवं विकास का मुख्य स्रोत बनता जा रहा है। आदर्श विद्यार्थी। विद्या अध्ययन करने वाले सभी विद्यार्थी कहलाते हैं। आदर्श विद्यार्थी इनमें से सभी नहीं होते हैं। विद्यार्थी के लिए आवश्यक सभी गुणों को अपनाने वाले को ही आदर्श विद्यार्थी कहा जा सकता है। आदर्श विद्यार्थी अपने कुछ अच्छे गुणों के कारण सबका प्रिय होता है। समय पर सोना, समय पर जागना, समय से अपने सारे कार्य करना आदि आदर्श विद्यार्थी के लक्षण हैं। आदर्श विद्यार्थी आलस्य से सदैव दूर रहता है, मन लगाकर पढ़ाई करता है, स्वास्थ्य, सफाई, उचित आहार विहार आदि सभी बातों का ध्यान रखता है। निश्चित समय सारणी के अनुसार घर पर भी सभी विषयों का अध्ययन करता है। समय से गृह कार्य करना, सबसे मीठा बोलना, दूसरों की सहायता करना आदि आदर्श विद्यार्थी की आदत होती है। आदर्श विद्यार्थी अपनी नियमित दिनचर्या, परिश्रम एवं लगन के कारण सदैव प्रगति की ओर अग्रसर होता है। वह कठिनाइयों में भी अपनी लगन के बल पर सफलता प्राप्त कर लेता है। वह अपने शिक्षकों, अभिभावकों एवं सहपाठियों का प्रिय होता है। आदर्श विद्यार्थी को बुरी आदतें छू भी नहीं पाती हैं। वह दूसरों के लिए भी प्रेरणा स्रोत होता है। वह बड़ों का आदर करता है तथा छोटों के साथ स्नेह का व्यवहार करता है। यदि अपने भावी जीवन को सुखमय बनाना है तो हमें भी आदर्श विद्यार्थी के गुणों को अपनाना चाहिए। आदर्श विद्यार्थी के गुणों को अपनाकर हम दूसरों के स्नेह का पात्र बन सकते हैं, ज्ञान राशि से युक्त हो सकते हैं। सर्वश्रेष्ठ धन विद्या। संसार में जितने भी धन हैं, उनमें विद्या का धन सर्वश्रेष्ठ है।
विद्याधन प्राप्त हो जाने पर मनुष्य अन्य प्रकार के धनों को प्राप्त कर सकता है। दूसरे धनों के द्वारा विद्याधन खरीदा नहीं जा सकता है। व्यक्ति का एकमात्र सच्चा साथी, सच्चा आभूषण विद्याधन ही है। विद्याधन के द्वारा व्यक्ति हर जगह सम्मान प्राप्त करता है। दूसरे धन व्यय करने से कम होते हैं, लेकिन विद्याधन को जितना ही व्यय किया जाता है, उतना ही यह बढ़ता है। यह सदैव व्यक्ति के साथ रहता है। इसे न तो कोई छीन सकता है और न ही इसे कोई चोर चुरा सकता है। इसके प्राप्त कर लेने के बाद इसके समाप्त होने, नष्ट होने या खो जाने का कोई भय नहीं रहता है। अन्य धनों के भांति यह भारकारी नहीं होता है। मनुष्य जहां भी जिस स्थिति या परिस्थिति में रहता है, विद्याधन उसके साथ रहता है। विद्याधन से संपन्न विद्वान व्यक्ति सर्वत्र सम्मान पाता है। अन्य धनों से संपन्न व्यक्ति कुछ निश्चित जगहों या क्षेत्रों में ही सम्मान प्राप्त कर पाते हैं। अन्य धन विद्याधन के अनुगामी हैं। विद्याधन से संपन्न व्यक्ति अपने विवेक और बुद्धि के बल पर सदैव सही निर्णय लेकर प्रगति की ओर अग्रसर होता है। लगन, परिश्रम एवं अध्ययन के द्वारा विद्याधन प्राप्त किया जा सकता है। एक बार इस धन को प्राप्त कर लेने वाला व्यक्ति आजीवन इस धन से लाभ उठाता रहता है। विद्याधन में प्रगति का रहस्य निहित है। यह धन ही हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने की कुंजी है। विद्याधन सर्वश्रेष्ठ धन है। होली। होली समता, आपसी प्रेम, उमंग और मस्ती का पर्व है। यह ऊंच नीच, अमीर गरीब आदि समस्त भेदभावों को मिटाकर सबको गले लगाने का पर्व है। होली के रंग मानव समाज में व्याप्त भेदभावों को धोने का कार्य करते हैं। यह पर्व एकता और भाईचारे का संदेश लेकर आता है। फागुन मास की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन होता है। दुष्ट और पापी हिरण्यकश्यप अपने ईश्वर भक्त पुत्र प्रहलाद को मार डालना चाहता था, उसकी बहन होलिका के पास एक ऐसा वस्त्र था जिसे ओढ़ने पर अग्नि का प्रभाव नहीं पड़ता था। होलिका स्वयं वस्त्र ओढ़कर प्रहलाद को जलाकर मार डालने के लिए उसे गोद में लेकर अग्नि पर बैठी। ईश्वर की कृपा से होलिका आग में जल मरी और प्रहलाद का बाल भी बांका न हुआ। कच्चे अन्न को होलक कहा जाता है। प्राचीन काल में यज्ञ करके अन्न को आग में भूनकर सब लोग खाया करते थे। यह परंपरा आज भी चल रही है। होलिका दहन के अगले दिन पूरी मस्ती के साथ रंगों से होली खेली जाती है। लोग एक दूसरे पर रंग डालते हैं, गुलाल लगाते हैं और गले मिलते हैं। एक दूसरे के घर जाकर होली मिलते हैं और आपसी प्रेम एवं सद्भावना का प्रदर्शन करते हैं। जगह-जगह होली मिलन समारोह होते हैं। इस पवित्र पर्व के साथ कुछ बुराइयां भी आ गई हैं। कुछ लोग इस दिन शराब पीकर आपस में गाली गलौज करते हैं। कुछ लोग कीचड़, पेंट आदि दूसरों पर फेंकते हैं। इस तरह की बुराइयों से बचकर रहना चाहिए। होली आपसी प्रेम और भाईचारे का पर्व है। हमें इसी भावना को अपनाकर यह पर्व मनाना चाहिए। समाज को एकता के सूत्र में बांधने वाला यह पर्व आपसी भेदभाव को दूर करने का संदेश देता है। क्रिसमस। भारत में लगभग सभी धर्मों के लोग रहते हैं। वे अपने ढंग से अपने-अपने पर्व मनाते हैं। हिंदू और मुसलमान जिस तरह दीपावली और ईद का पर्व अत्यंत उल्लास के साथ मनाते हैं, उसी प्रकार ईसाई लोग क्रिसमस का पर्व मनाते हैं। सभी धर्मों के लोग ईसाइयों के साथ इस उत्सव में शामिल होते हैं। ऐसी मान्यता है कि 25 दिसंबर को ईसा मसीह का जन्म हुआ था। ईसा मसीह ने भाईचारे, आपसी प्रेम तथा सद्भावना का संदेश दिया। ईसा मसीह की याद में 25 दिसंबर को प्रतिवर्ष क्रिसमस मनाया जाता है। क्रिसमस के एक सप्ताह पूर्व ही ईसाई लोग घरों की सफाई तथा सजावट करने लगते हैं। ईसा मसीह का चित्र दीवारों पर लटकाते हैं। क्रिसमस के दिन लोग नए-नए वस्त्र धारण करके ईसा मसीह की प्रार्थना करते हैं। गिरजाघरों में विशेष सजावट तथा प्रार्थना सभाएं होती हैं। घरों को दीपकों, मोमबत्तियों, झालरों आदि से सजाया जाता है।
लोग घरों में क्रिसमस ट्री बनाकर उसे सजाते हैं, एक दूसरे को उपहार तथा बधाइयाँ देते हैं। कुछ लोग एक विशेष वेश धारण करके बच्चों को उपहार, टॉफियाँ, मिठाइयाँ आदि चीजें बांटते हैं। ऐसे लोगों को सांता क्लॉस कहते हैं। पहले सांता क्लॉस का रूप धारण करके दयालु लोग चुपके से गरीबों की मदद किया करते थे। क्रिसमस का पर्व वास्तव में दया भावना अपनाने, दूसरों की सहायता करने, भेदभावों को भूलकर आपस में प्रेम से रहने का संदेश लेकर आता है। हमें क्रिसमस के महत्व को समझना चाहिए और इसके संदेशों को जीवन में उतारना चाहिए। मेरी अभिलाषा। हर व्यक्ति के जीवन में कुछ बनने की अभिलाषा होती है। कुछ लोग बचपन से ही अपनी अभिलाषा को पूरा करने के लिए प्रयास करते हैं। उनकी अभिलाषा पूरी होती है। कुछ लोग केवल अभिलाषा करते हैं। ऐसे लोगों की अभिलाषा पूरी नहीं हो पाती है। मेरी अभिलाषा है कि मैं एक सफल अध्यापक बनूं। अपनी अभिलाषा पूरी करने के लिए मैं मन लगाकर पढ़ाई करने में लगा हूँ। मैं अध्यापक इसलिए बनना चाहता हूँ क्योंकि आज का अध्यापक ही कल के भारत का निर्माता है। एक सफल अध्यापक अपने शिष्यों को सही राह दिखाता है, जिससे वे प्रगति की ओर बढ़ते हैं। यदि सही ढंग से शिक्षा दी जाएगी तो आज के बच्चे कल के योग्य नागरिक बनेंगे। योग्य नागरिक ही देश के गौरव को बढ़ा सकते हैं। मैं अध्यापक बनकर अपने शिष्यों के लिए नेक आचरण, एक अच्छे मानव और सादा जीवन, उच्च विचार का एक ऐसा उदाहरण प्रस्तुत करूंगा जिसे अपनाकर वे आदर्श नागरिक बन सकेंगे। मैं अपने शिष्यों को पूरी लगन के साथ पढ़ाऊंगा तथा उनकी समस्याओं को दूर करने का प्रयास करूंगा। मैं चाहूंगा कि मेरे शिष्य पढ़ लिखकर योग्य डॉक्टर, इंजीनियर, वैज्ञानिक, खिलाड़ी आदि बने। मैं अपने शिष्यों में देशभक्ति की ऐसी भावना भरने का प्रयास करूंगा जिससे वे देश के गौरव की रक्षा के लिए अपना सब कुछ त्यागने को तत्पर रहें। अपने शिष्यों का पूर्ण विकास करना ही हमारा लक्ष्य रहेगा।
ताजमहल। ताजमहल अपनी भव्यता एवं सुंदरता के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। यह विश्व के आठ आश्चर्यों में से एक है। इस सुंदर इमारत को देखने के लिए भारत ही नहीं, अपितु विश्व के कोने-कोने से लाखों पर्यटक प्रतिवर्ष आगरा आते हैं। इसकी सुंदरता को देखने वाला इसकी भव्यता का गुण गाता है। ताजमहल आगरा में यमुना नदी के तट पर स्थित है। शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज महल की याद में इस भव्य इमारत का निर्माण करवाया था। मुमताज के नाम पर ही इस इमारत का नाम ताजमहल पड़ा। इस इमारत को बनाने के लिए लगभग बीस हजार मजदूरों तथा उच्च कोटि के कारीगरों ने सत्रह वर्षों तक लगातार काम किया। इसे बनवाने में उस जमाने में लगभग तीस लाख रुपए खर्च हुए थे। ताजमहल संगमरमर के विशाल चबूतरे पर बना हुआ है। इसके चारों कोनों पर चार मीनारें हैं। यह अद्भुत कारीगरी का नमूना है। ताजमहल इतना पुराना होने पर भी नया दिखाई पड़ता है। चांदनी रात में तो इसकी शोभा देखते ही बनती है। ताजमहल में ही शाहजहां तथा मुमताज की कब्रें बनी हुई हैं। ताजमहल के भीतर अनेक प्रकार के फूल इसकी सुंदरता में चार चाँद लगाते हैं। चांदनी रात में तो ताजमहल के गुंबद चांदी की तरह चमकते हैं। ताजमहल का भव्य सौंदर्य पर्यटकों का मन मोह लेता है।